हेलो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। मैं भी ठीक ठाक चल रही हूँ। अभी तो बार बार ये कहना सही नहीं लगता, अच्छी नहीं हूँ अच्छी नहीं हूँ। सकारात्मक बोलने से सकारात्मक होता है। और ये जो है फ्राइडे का वीडियो है और सुबह के लगभग 8:30 बजे हैं और मैं यहाँ पर नहा कर और रोटी बना लिया है मैंने। और जो बाबू को नाश्ता देने के लिए आटा मिलाया था वही आटा रखा था फ्रिज में, तो रोटी बनाकर और जो भिंडी का भरमा रात में मैंने बनाया था, भिंडी का भरमा कहिए या फिर मसाला भिंडी कहिए, काफ़ी टेस्टी बना था। और इतना अच्छा बना था कि बाबू वही टिफ़िन लेकर गया, वही खा के गया। और ये जो आम वाला बनाई हूँ, तो ये आम वाला गुड़म्बा है जो कि मैंने आप लोगों को कटा हुआ दिखाया था, तो कैसे बनाया है वो मैं ज़रूर शेयर करूँगी आज। और इतना टेस्टी बना था, इतना टेस्टी कि आप मेरी तरह से कभी बना के देखिएगा और मुझे कमेंट कर बताइएगा। तो चूँकि आज इनका off था तो ये बाबू को छोड़ कर आए, गाड़ी आती है लेने लेकिन बाबू नहीं जाता है, उससे रोने लगता है। तो ये बाबू को छोड़ कर आए और ये सो गए और ये पूरी गहरी नींद में सो गए थे। तो मुझे बहुत तेज़ भूख लगी थी <clears throat> मैं नहा चुकी थी, तो मैंने सोचा मैं नाश्ता कर लूँ। अब पाप लिखे या जो भी लिखे, पति के खाने के पहले खा रही हूँ, लेकिन मेरी स्थिति थोड़ी दूसरी है अभी। तो ये इस तरह से मैं नाश्ता करके फिर मैं लेट गई थी नाश्ता करके, क्योंकि ना थोड़ा तबीयत बिगड़ी हुई लगने लगती है। तो लगभग 8:45 बजे ये जगे तो बोले एक कप तुम हमको अच्छा ऐसा चाय पिला दो, फिर मैं तुम्हारी मदद कर दूँगा। मदद तो ये बहुत करते हैं, बहुत हेल्प करते हैं। तो जो नाश्ता किया था मैंने बर्तन वहाँ रख दिया नाश्ता करके। और मैं तो अभी चाय नहीं पीऊँगी क्योंकि सुबह एक राउंड मैं और जो सुबह आती हैं हाउस हेल्पर, दोनों ने पी लिया था। इनको मैंने कहा आप चाय पियेंगे, तो ये बिल्कुल गहरी नींद में थे। तो मैंने भी सोचा कि सोने देते हैं, आज off है और बाबू वैसे घर में रहता है परेशान बहुत करता है, सोने नहीं देता है। तो मैंने भी सोचा ठीक है, क्योंकि पिछले off में घर ही चले गए थे। तो यहाँ पर जिस तरह आप लोगों को पता है मैं चाय को बहुत ज़्यादा पकाती हूँ, चाय पत्ती को बिल्कुल सुनहरा जब तक रंग ना आ जाए, अच्छा सा फ्लेवर ना आ जाए, फिर इसमें अदरक डालती हूँ। और उसके बाद <clears throat> चाय को दूर से आप छानिए। तो कप में जब ये आता है तो इतना अच्छा लगता है देख के, आप नहीं भी पीते हैं तो आपको लगेगा कि नहीं मुझे पीना चाहिए। इस तरह चाय उनको देने के बाद फिर वो नहाने वहाने चले गए, क्योंकि कूड़े वाले का वेट कर रहे थे। कूड़ा भी 2-3 दिन का ज़्यादा जमा हो गया था और काम करके वो चली गई हैं। मेरा तो नहाना वगैरह हो गया था, तो ये बोले थोड़ा लेट से भी बनेगा खाना तो कोई दिक्कत नहीं है। मैं लेट गई थी, लगभग 11:30 बज रहा है, बाबू के आने का टाइम हो रहा था। तो मैंने चावल चढ़ा दिया और बर्तन तो कुछ है नहीं, वही नाश्ता का और चाय का। और इनको मैंने नाश्ता मिला के दिया, चूड़ा वगैरह और वो चना मूंग ये सब देखा, वो सब मिलाकर मैंने दिया। और उसके बाद आज मैं बनाने जा रही हूँ खाना में, चूँकि आज off है, आराम से बनाऊँगी, तो बनाने जा रही हूँ। इसको कहते हैं रामरूच, बिहार झारखंड में रामरूच कहते हैं। वैसे यूट्यूब पे देखिएगा तो बेसन के गट्टे इस तरह से कई नाम हैं।
तो मैं यहाँ पर मसाला वगैरह तैयार कर चुकी हूँ और मैं अभी ऐसी रेसिपी इसीलिए शेयर नहीं कर रही हूँ क्योंकि मैं पहली बार बना रही हूँ। मैं देखूँगी कि अच्छा बन जाता है तो इसकी रेसिपी ज़रूर शेयर करूँगी। इसमें मैंने बहुत मेहनत किया है। और यहाँ पर लगभग मेरा सब्जी उबल गया है। और माँ बता रही थी मुझे कि जो मेरी देवरानी मुंबई में रहती है वो बनाया करती थी, तो वो पूरा नहीं बता पाई थी, आधा बताते बताते कोई आ गया था और बात आधा ही रह गया था और फिर तो माँ ही चली गई दुनिया से। तो फिर वही अधूरा प्रयास मैं कर रही हूँ। मम्मी से भी पूछ लिया और बाकी जो बर्तन होते जा रहा है मैं साइड रखते जा रही हूँ। और यहाँ पर ये मेरा रामरुच जो है पूरी तरह से तैयार हो चुका है। और अभी तो इतना सुंदर ग्रेवी लग रहा है देखने में, और ये भी देखने में शुद्ध घी का भी इसमें इस्तेमाल हुआ है। इतना देखने में जो इतना अच्छा लग रहा है समझ सकते हैं, तो खाने में कैसा लगेगा। और खाने के बाद मैं खा लूँगी फिर बताऊँगी कि कैसा लगा, और अगर अच्छा नहीं बना तो फिर क्या बताऊँगी, नहीं शेयर करूँगी सॉफ्ट बना या नहीं बना। तो यहाँ पर मैंने सब्जी प्लेट में निकाल दिया क्योंकि अब टाइम काफ़ी हो गया है, बनाने में भी समय लग गया था। तो बाबू भी भूख लग गई है, इनको भी लगेगा कि आज घर में हूँ तो ये मुझे 2 बजे खाना देगी। लगभग 12:30 हो गया है। तो सब्जी उधर निकाल दिया और चावल निकाल के बहुत लंबा समय तक खड़ा रहना पड़ा इस सब्ज़ी के लिए। तो मैंने जैसा चावल निकाला, सब्जी निकाली और मैं सीधा हॉल में ही पंखा खोल के बैठ गई। मैंने कहा मैंने खाना निकाल दिया है, अब आप खाना लगाइए। लेकिन ये थोड़ा सा केयर करते हैं, चाहे सुबह हो शाम हो जब भी हो, कितना भी ये
क्या है?
थके रहते हैं। और ये पूछ रहा है ये तुम क्या बनाई हो, तो ये कितना भी थके रहे लेकिन ये सलाद खाना में ज़रूर शामिल करते हैं।
जी।
डॉक्टर ने भी कहा है और सबको खाना चाहिए, एक समान आदमी को भी। ये बोले ठीक है तुम आराम करो, मैं सलाद काट के फिर खाना लेके चलता हूँ। और फिर हम लोग मिल के खाना वाना खाएँ। और उसके बाद फिर मैं इनसे लड़ाई करना मैंने शुरू किया कि आप मुझे कहीं घूमने लेके नहीं जाते हैं, क्योंकि आज ये बाबू को लेकर जाने वाले थे, आज मुझे लेके आप कहीं नहीं लेके जाते हैं। घर से निकलूँ मैं जब तो इसका मतलब क्या है, सिर्फ हॉस्पिटल के लिए ही निकलूँ, ब्लड टेस्ट के लिए ही निकलूँ, ये सब मैं इनको बोल रही थी, अल्ट्रासाउंड के लिए ही निकलूँ, कभी घुमाइए। तो बोले कहाँ घूमना है, मैंने कहा आप कहीं लेके चलिए, बस मुझे जो खिलाना है खिलाइए, नहीं खिलाना है नहीं खिलाइए, कहीं लेके जाना है जाइए, नहीं जाना है नहीं जाइए, लेकिन आज मुझे लेके चलिए। तो यहाँ पर मैंने कहा था आपको कि ये गुड़म्बा जिसको कहते हैं और ये आम की खट्टी मीठी चटनी, इसकी रेसिपी मैं शेयर कर रही हूँ जो कि मैंने कल शाम में बनाया था। तो इसके लिए मैंने सरसों तेल डाला, हींग डाला, तेज़पात डाला, लाल मिर्च डाला और पंचफोरना जो है थोड़ा अधिक मात्रा में डाला और उसके बाद आम डाल दिया। ये आम खट्टा वाला है, आप चाहें तो इसको पहले पानी में उबाल सकते हैं, लेकिन चूँकि मुझे खट्टा ही चाहिए था इसलिए मैंने उबाला नहीं, मैं यहीं पर इसको पकाऊंगी। और जितना आम होता है उतना ही गुड़ लिया जाता है। जैसे आधा केजी आम है तो आधा केजी गुड़ आप ले सकते हैं, लेकिन अगर आधा गुड़ आधा चीनी देंगे तो वो भी ज़्यादा अच्छा बनता है। तो यहाँ पर मैंने गुड़ ही लगभग 400 ग्राम के आसपास जितना मेरे पास था सब ले लिया मैंने।
और यहाँ पर नमक हल्दी डाल के और इसको 2-4 बार चला के इसमें पानी डाल के मैं यहीं पका लूँगी, क्योंकि अभी आम में वो हार्ड वाला बीज नहीं हुआ है जिसको गुठली कहते हैं, तो ये जल्दी पक जाएगा। यहाँ पर मेरे से गलती क्या हुई, थोड़ा ज़्यादा पानी गिर गया। पानी आपको कम ही देना है, लेकिन पानी में इसको 80% तक पकाना है। तो मैंने हाई करके पानी को जला दिया और उसके बाद इसको ढक दिया और बीच बीच में चलाती रही। जब ये 80% पक जाएगा तब फिर इसमें गुड़ डालूँगी और 20% ये गुड़ में पकेगा। बस इतना ही देर तक गुड़ पकाना है। अगर कम पकाऊंगी गुड़ तो बिल्कुल गुड़ के जैसा खाने में लगेगा, अधिक पक जाएगा फिर वो चक्की की तरह हो जाएगा, कढ़ाई में चिपक जाएगा, निकलेगा नहीं। और उसके बाद ये गुड़ मेल्ट होने तक मैं चलाते रहूँगी चलाते रहूँगी, जिससे कि अगर कोई बड़ा बड़ा आम का टुकड़ा वगैरह है तो वो छोटा हो जाए। और मेल्ट होने के बाद थोड़ा सा जब जैसे गुड़ मेल्ट हो जाएगा थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर दे दूँगी। आपको अलग कलर चाहिए या आपका गुड़ काला है तो थोड़ा आप साफ रखना चाहते हैं तो आप इसमें कश्मीरी मिर्च भी डाल सकते हैं कलर चेंज होने के लिए। और उसके बाद 20% बाकी इसमें पकने के बाद और अच्छी तरह से पानी इसका जल जाए, आपको लगे कि इसका जो ग्रेवी कहिए या जो भी कहिए ना अधिक पतला है ना गाढ़ा है, तो फिर आप इसको बंद कर दीजिए और कोई अच्छे बर्तन में निकाल के इसको रख लीजिए किसी कंटेनर में। इसको आप फ्रिज में रख रख के कई दिनों तक खा सकते हैं। तो चैनल पर जो भी नए हैं dear, चैनल करिएगा सब्सक्राइब, वीडियो करिएगा लाइक, कमेंट अपना ज़रूर करिएगा। और जो पुराने हैं उनको बहुत बहुत धन्यवाद मेरा वीडियो देखने के लिए। यहाँ पर मैं लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ थोड़ा सा, ताकि बाबू को तीखा ना लगे, लेकिन गुड़ भी है इसमें, मीठा भी है, तो इससे क्या होता है बिल्कुल चटपटी नमकीन सा और मीठा सा बनता है ये चटनी, और बहुत ही टेस्टी लगता है, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो इस तरह से मैंने इसको कल ही बना लिया था। तो बस खाना वाना खाने के बाद मैं लेटी थी, वीडियो एडिट कर रही थी। तो मैंने कहा कहीं लेके जाते नहीं हैं नेगेटिव में, तो ये बोल रहे थे तुमको कोई कपड़ा ही नहीं आएगा, तुम क्या नाइटी पहन के जाओगी। मैंने कहा आप एक बार लेके जाने के लिए तैयार तो होइए, फिर कपड़ा मुझे आ जाएगा। तो फिर मैं वीडियो एडिट कर रही थी, फिर ये बोला अच्छा चलो ठीक है तैयार हो जाओ। शाम का लगभग 4-5 बज रहा था। जैसे ही ये बात बोलें अंदर से तो मुझे हिम्मत नहीं हो रही थी। और यहाँ पर देखेंगे आप पूरी तरह से उबलते जा रहा है, मैं चलाते जा रही हूँ, उबलते जा रहा है, चलाते जा रही हूँ। एक मतलब आपको देख के लगता होगा कि ये पूरी तरह से अब पक गया है और गुड़ भी पूरे अच्छे से इसमें मेल्ट हो गया है। और इस तरह से 2-4 बार चलाते चलाते आपको जितना जलाना है बस ध्यान रखना है बीच बीच में कि चक्की कितना ना बन जाए। और उसके बाद फिर मैंने गैस का फ्लेम बंद कर दिया था और इसी तरह खुले कढ़ाई में इसको ठंडा होने के लिए छोड़ दिया था और बाद में मैंने किसी एक कटोरे वगैरह में निकाल लिया था। तो इस तरह से एक बार आप लोग ट्राई करिएगा और मुझे कमेंट कर ज़रूर बताइएगा कि कैसा बना था, अच्छा बना था या नहीं बना था। तीखा और चाहिए तो आप लाल मिर्च और भी छौंक लगाने के समय दे सकते हैं और सौंफ अधिक मात्रा में आप दे सकते हैं, जिससे कि सौंफ का अच्छा स्वाद आएगा।
तो इस तरह से मेरा ये पूरा गुड़म्बा जो है आम की चटनी कंप्लीट हो गई। कल की बात भी अधूरी रह गई थी कि वो लोग जब मतलब दही वगैरह हमने तैयार सब कुछ रेडी कर लिया था, लेकिन फिर मेरे ससुर ने ही वहाँ पे कहा, जब वो लोग निकलने लगे तो बोले कहाँ रुकने का है, बोले वहीं पे जाऊँगा, मतलब यहीं के बारे में बोले। फिर मेरे ससुर बोले कि नहीं अभी मेरी बहू की स्थिति ठीक नहीं है, वो किसी तरह से कर पा रही है, सो देखो डॉक्टर क्या बोलता है नहीं बोलता है, बार बार बुलाता है क्या करता है, तो अभी तुम होटल वगैरह में रुक जाओ। मेरे ससुर ने बिल्कुल साफ और स्पष्ट कह दिया था उनको, तो वो होटल में ही रुके थे। और डॉक्टर ने बहुत ही गलत तरीके से मतलब उनको कहा कि नहीं इनका कहीं इलाज नहीं है, ये सूरदास की तरफ इनकी स्थिति बढ़ती जा रही है, और देखिए ये दवाई एक महीना तक चला के और भगवान करे कि इससे ज़्यादा आगे ना बढ़े, आँख का दोनों पर्दा ख़राब हो गया है, और एक महीने के बाद आइए। तो वो लोग उसी दिन निराश होकर निकल गए थे। और यहाँ पर देखिए जब इन्होंने कहा रेडी हुए तो मैं भी तैयार हो गई। बस वही एक सूट मुझे आता था जो कि हॉस्पिटल पहन के जाती हूँ, लेकिन ये बोले नहीं आज अच्छे जगह पर लेकर जाऊँगा, इसलिए दूसरा पहनो अगर है तो। ये सब कुर्ती मैंने लिया था जो आप लोगों के साथ शेयर किया था। अभी लाइट आई, लाइट नहीं थी तो ये मैंने पहना है, और बाजू चूँकि लंबा वाला है इसको मैं फोल्ड कर लूँगी। और ये कुछ डांस वगैरह कर रहे थे तो वही मैंने कहा वीडियो में आ रहा है, तो भागे दोनों, ये भी और बाबू भी भागे। यहाँ पर मैं रेडी हो रही हूँ। अभी बिल्कुल भी जाने की इच्छा नहीं है, लेकिन मन में लगता है थोड़ा सा घूमूँ। केतारी का मुझे रस पीने का, जो गन्ने का जूस होता है, बहुत मन करता है। खाने पीने का कुछ भी मन नहीं कर रहा था, लेकिन मन में था कि मैं चलूँ। और एक चीज़ और भी दिमाग में था कि कुछ सामान मुझे कॉस्मेटिक लेना था, अपने लिए नहीं किसी और के लिए, बताऊँगी किसके लिए अगले वीडियो में। और ये देखिए सूट पूरी तरह से ढीला ढाला, मुझे खुद हंसी आती है। मैं बाद में ये सब वीडियो देखूँगी तो मुझे समझ में नहीं आता है कि कैसा लगेगा मुझे, कैसे कैसे मैं पहन के जा रही हूँ। लेकिन क्या करिएगा, ये समय है, सब हंसता था, बेटा भी ये भी। और देखिए इस तरह से यहाँ वहाँ से आए तो यहाँ पर मैं आ गई। और ये सोनार के यहाँ लेके मुझे गए कुछ कुछ दिखाने के लिए, दिखा रहे थे। अभी डायमंड वगैरह पे ऑफर चल रहा है, लिया मैंने अभी कुछ नहीं है, लेकिन ये दिखाने के लिए लाए हैं। उसके बाद फिर चाउमीन और वेज रोल, मोमोज ये सब खिला रहे थे, क्योंकि बोल रहे थे कि बाबू को स्प्राइट वगैरह बाबू बहुत दिन से नहीं पिया खाया है, बीमार ही था, तो बाबू के लिए ये लाए थे। तो हल्का फुल्का मैंने खाया, मुझे गैस का डर लग रहा था, लेकिन एंजॉय किया। काफ़ी देर तक घूमने फिरने के बाद घर आए तो फिर घर में खाना बनाया। तो dear उम्मीद करती हूँ इस ब्लॉग को आपने पसंद किया होगा। मिलूँगी मैं आपसे अपने अगले ब्लॉग में। बने रहिए इस चैनल के साथ, वीडियो को लाइक करिएगा और अपना बहुत बहुत ध्यान रखिएगा। Bye bye dear.